बॉक्स ओफिस पर फिर दहाडेगा टाइगर इस एक ट्रेस के साथ करेंगे रोमान्स बलेवुड के भाई जान की बॉल का बस्टर टाइगर सीरिज की दो फिल्में एक था टाइगर और टाइगर जिन्दा है ने बॉक्स ओफिस पर कई रिकॉर्ड तोड़ दिये थे अब इस सीरिज की 30 कड़ी शुरू होने जा रही है इस सीरिज की दोनों फिल्मों का निर्मान करने वाली यश्राज कंपनी के सूतरों का कहना है कि 30 फिल्म के कहानी का धाचा लगभग तयार हो गया है ये भी बताया जा रहा है कि इस बार भी फिल्म में सलमान के साथ कैटरीना कैप की जोड़ी काम करेगी जब टाइगर जिन्दा है बनी थी तो कैटरीना कैप ने 30 कड़ी को लेकर कहा था कि उनको इसकी गुंजाईश नजर नहीं आती फिल्म की अधिकारिक घोशना होने में अब ही समय है लेकिन माना जा रहा है कि अगले साल के दूसरे हाफ में ये फिल्म शुरू हो सकती है और इस बार भी फिल्म अंतराश्ट्रे स्तर पर बनेगी टाइगर जासूसी के नए केस को सुलजाने के मिशन पर जाएगा संकेत मिले हैं कि इस बार टाइगर का मिशन पाकिस्तान या बंगलादेश हो सकता है ये भी लगभग तैमाना जा रहा है कि टाइगर जिन्दा है का निर्देशन करने वाले अली अबास जाफर ही इस तीसरी कड़ी का निर्देशन करेंगे सल्मान खान इन दिनों ईद पर रिलीज होने जा रही अपनी फिल्म भारत की अंतिम तेयारियों में व्यस्त हैं भारत का निर्देशन भी अली अबास जाफर ने किया है अगले महीने भारत का ट्रेलर लॉंच होने जा रहा है भारत के बाद सल्मान खान को दबंग की तीसी कड़ी और संजलीला भनसाली की फिल्म इशा अल्लाह का काम शुरू करना है इशा अल्लाह अगले सालीद पर रिलीज होगी इशा अल्लाह में सल्मान के साथ पहली बार आलिया भट की जोडी काम करने जा रही है